तो हेलो भाई लोग, कैसे हो? मैं हूं एसके और आप लोग देख रहे हो SS graphics YouTube channel. So guys, आज जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे देखा, Ajjubhai का न्यू थंबनेल जो Ajjubhai Vs amitbhai वाला था, और वही मैं आज आप लोग को बनाना सिखाने वाला हूँ। और एक बंदे ने मेरे को कमेंट किया था, Ajjubhai जो अलग पोज में कैरेक्टर का स्क्रीनशॉट लेके थंबनेल बनाते हैं वो कैसे बनाते हैं, तो वो भी इसमें आ ही जाएगा क्योंकि अलग पोज वाला कैरेक्टर तो मुझे इसमें ही दिखा। तो शुक्रिया मेरे को ये सवाल पूछने के लिए। और आप लोग भी ऐसे ही कमेंट करो यार, फालतू के कमेंट मत किया करो, पढ़ने में मज़ा ही नहीं आता। ऐसे कमेंट रहते हैं भाई, बहुत ही अच्छा लगता है पढ़ने में। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो गाइस, सबसे पहले तो आप लोग को पिक्सल लैब ओपन कर लेना है। पिक्सल लैब किस लिए? टेक्स्ट लिखने के लिए। न्यू टेक्स्ट पे डबल क्लिक करना है और ऐसा खुल जाएगा। उसके बाद आप लोग को लिख देना है आपके फॉन्ट्स, जो भी आप लोग को लिखना है। मैं यहाँ पे Ajjubhai लिख रहा हूँ, Ajjubhai अमित भाई वर्सेस तीनों लिख देना है आप लोग को। आपके दोनों प्लेयर का नाम दोनों है, पूरी स्क्वाड हो, जो लिखना वो लिख दो, वर्सेस लिख दो। और यहाँ जो टी वाला आइकन दिखता है इस पर क्लिक करके आप लोग टेक्स्ट को बड़ा छोटा कर सकते हो। यहाँ मैंने बड़ा कर दिया, सारे टेक्स्ट को आपको बड़ा कर देना है। और इसमें जो फॉन्ट यूज़ करना है उसका नाम है, मुझे नहीं आती, तो उसका नाम होगा, इसको पहले सेंटर में ला लेते हैं अच्छे से, और उसका नाम है यहाँ पे लकीएस्ट गाय। और ये फॉन्ट उन्होंने मुझे बहुत ही मेहनत लगाई गाइस। ये फॉन्ट कैसे ऐड करते हैं उसके लिए आप लोग देख लेना यूट्यूब पे how to add font in Pixel Lab. Font का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरा पैक डाउनलोड कर लेना। और अगर आपको मेरी लिंक ओपन करनी नहीं आती है तो how to open my links वाली वीडियो को देख लेना, तो आपसे मेरी लिंक ओपन हो जाएगी। और गाइस, ये टेक्स्ट ढूंढने में ना बहुत टाइम लगा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। और यहाँ पे ट्रांसपेरेंट करके इसको सेव कर देंगे अल्ट्रा में। और इसके बाद आ जाना है आपको आपकी गैलरी पे। तो गाइस, पिक्सल लैब में टेक्स्ट लिखने के बाद आप लोग को आ जाना है सिंपली आपके क्रोम ब्राउज़र पे, और आपको स्क्रीनशॉट पहले से ही ले लेना है। और क्रोम ब्राउज़र में आने से पहले आप लोग को आपकी गैलरी में चले जाना है, और गैलरी में जाके वो वाले स्क्रीनशॉट को ढूंढ लेना है जो आप लोग ने स्क्रीनशॉट लिया था क्रोम ब्राउज़र में जाने से पहले। तो ये रहा मेरा स्क्रीनशॉट, और ये देखो ये रहा मेरा स्क्रीनशॉट। और इसको हम लोग कर लेंगे क्रॉप। एडिट पे जाएंगे, गैलरी में इतना ऑप्शन तो रहता ही है कि इसको क्रॉप कर सके, तो यहाँ पे इसको मैं क्रॉप कर दूँगा। और ये रहा उस पोज़ वाला स्क्रीनशॉट, आप लोग मैच करके देख सकते हो। अगर आपको कोई शक है तो आप लोग मैच करके देख लो, फिर आपको सेव कर देना है और आपको क्रोम ब्राउज़र पे आ जाना है। तो गाइस, क्रोम ब्राउज़र पे आने के बाद आपको यहाँ पे आना है, सर्च करना है remove dot B G. Remove dot B G search करोगे तो आप लोग एंटर दबा के डायरेक्ट उस वेबसाइट पे पहुँच जाओगे जिसकी मैं बात कर रहा था। अपलोड इमेज पे जाना है, फिर उसके बाद आप लोग का आपकी वही वाली पिक्चर ले लेनी है। और मैं यहाँ पे जाता हूँ और वही वाली पिक्चर को जो है सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने वो पिक्चर सिलेक्ट कर लिया और सिलेक्ट करने के बाद वो अपलोडिंग होगा। अपलोडिंग के बाद यहाँ पे आपको रिमूव बैकग्राउंड वाला फ़ोटो मिल जाएगा। तो ये तो बात हो गया हमारा बैकग्राउंड रिमूव करने के, लेकिन ये एचडी में नहीं होगा। डाउनलोड एचडी पे क्लिक करके सिंपली इमेज पे टैप करके रखना है, डाउनलोड इमेज कर देना है और नीचे डाउनलोड पे क्लिक कर देना और आपका डाउनलोड हो जाएगा। इसके बाद आ जाना है आप लोग को Ps cc पे। तो गाइस डिस्क्रिप्शन में मैंने पैक दे के रखा है, उसको डाउनलोड कर लेना और Ps cc में फिर आ जाना। और यहाँ पे आप लोग को nineteen twenty by ten eighty का एक प्रोजेक्ट सिंपली क्रिएट करना। उसके बाद प्लस पे क्लिक करके फ़ोटो लेयर फ़ोटो लाइब्रेरी पे जाना है और उसके बाद मैंने आप लोग को एक फ़ोटो दिया होगा, ये वाला फ़ोटो। तो आप लोग को सिंपली ये वाले फ़ोटो को जो यहाँ पे इंपोर्ट करना है और इसकी ऑपेसिटी को जो है डाउन करने के बाद आप लोग इसको बड़ा करके ऐसे फुल साइज़ कर देना है। और इसके बाद इसकी ऑपेसिटी को फिर से नॉर्मल कर दो। और इसके बाद आप लोग को यहाँ पे जाना है और आपको ये सिलेक्ट कर लेना मार्क्यू सिलेक्शन टूल। और मार्क्यू सिलेक्शन टूल सिलेक्ट करने के बाद उसके बाद आप लोग को यहाँ पे ऐसे सिलेक्शन करना है, ऐसे आपकी उंगली को ऐसे कुछ ड्रैग करना है और ऐसे पतला सा कुछ बना लेना है। और इसके बाद यहाँ पे जो एम्प्टी लेयर है उसमें जाके आप लोग को फिल करना है इसको वाइट कलर से। वाइट कलर से फिल करने के बाद आपको जाना है इधर, इधर मिलेगा आपको पॉलीगन सिलेक्शन टूल। फिर आपको जाना है शो पॉइंटर को एनेबल कर देना है और इसके बाद जाके यहाँ पे एक आपको पॉइंट देना है। यहाँ पे पॉइंट देने के बाद आपको जस्ट नीचे आ जाना है और एकदम सेंटर में ऐसे पॉइंट देना है। सबसे पहले राइट वाले पॉइंटर को यहाँ पे लाना, फिर लेफ़्ट वाले पॉइंटर पे क्लिक कर देना, आपका एक डॉट पड़ जाएगा। बहुत सारे लोगों को नहीं पता है इसलिए मैं बता रहा हूँ। और इसके बाद आप लोग को यहाँ पे लाना है और इसको ऐसे जोड़ देना है, फिर एक्सट्रैक्ट कर देना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको ये मिल गया, उनकी जैसी लाइन जैसे Ajjubhai के थंबनेल में थी। और इसके बाद इसको हम लोग करेंगे यहाँ से, अगर आपको ये समझ नहीं आया तो ये आपको ये वाला जो है यहाँ पे कुछ नंबर डाल देने जो मैं डाल रहा हूँ। मैंने यहाँ पे दस डाला है, दस नहीं हम लोग इसको बारह कर देते हैं। बारह करने के बाद यहाँ पे ऐसे नंबर डाल देना और इसके बाद इसको ट्रांसफॉर्म करके कुछ ऐसे लाएंगे। बारह अगर कम लग रहा है मेरे को थोड़ा सा, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा और पाँच जितना डाल देता हूँ। हाँ तो अभी मेरे को सही लग रहा है। इसको ट्रांसफॉर्म करके कुछ ऐसे लगा लेंगे अच्छे से। और इसके बाद हम लोग इसके नीचे एक एम्प्टी लेयर पहले सिलेक्ट करेंगे, एम्प्टी लेयर ऐसे ले लेंगे, फिर उसको जो है फिल कर देंगे हम लोग रेड कलर से। आप लोग ने देखा होगा उस थंबनेल में इस साइड रेड कलर था। फिर आपको जाना है मार्क्यू सिलेक्शन टूल पे, शो पॉइंटर को एनेबल कर देना है और इसके बाद यहाँ पे से ऐसे सिलेक्ट करना है और इसको एकदम स्ट्रेट ऐसे लाना है और ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। तो ये आपका आधा सिलेक्ट हो गया। इसको कर देना है क्लियर। क्लियर करने के बाद आपको इसमें फिल कर देना है ब्लू कलर, और ब्लू कलर ये वाला आपको लेना है और एच एस बी में जाके यू को जो है वन एटी कर दोगे तो आपका ये वाला कलर बन जाएगा। यू को आप लोग को वन एटी कर देना ये वाला कलर बनाने के लिए। और इसके बाद सिंपली ये जो नीचे वाली इमेज थी इस पे आना है और आप लोग को कर देना है यहाँ पे black and white. Black and white करने के बाद आपको आ जाना marquee selection tool, hide pointer, Then इसके बाद ये जो इमेज था इसको आपको कर देना है मल्टीप्लाई। इसके बाद आपको कुछ ऐसा लुक मिल जाएगा। और इसके बाद आप लोग को आपका कैरेक्टर जो है इंपोर्ट कर लेना है। जो पीएनजी हम लोग ने बनाया था वो मैं यहाँ पे Ajjubhai का कैरेक्टर पूरा तो सेम टू सेम नहीं ला पाया, लेकिन मैंने उसका कैरेक्टर का पीएनजी दे दिया है और अमित भाई के फेस का भी जो है पीएनजी दे दिया है। तो मैं दोनों को यहाँ पे इंपोर्ट कर देता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने इंपोर्ट कर दिया है और इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पे हम लोग थोड़ी सी सेचुरेशन दे देते हैं। सेचुरेशन नहीं देते, सेचुरेशन मेरे ख्याल से सही है, अगर आप लोग देना चाहो तो दे देना। और मैं यहाँ पे 25 और 35 कॉन्ट्रास्ट ब्राइटनेस कर दिया है। ब्राइटनेस को जो है 25 और कॉन्ट्रास्ट को जो है 35 कर दिया है अमित भाई के पास। और अभी Ajjubhai के कैरेक्टर पे कर देते और ये देखो एक अलग सी चमक आ गई। और इसके बाद आप लोग इसमें शार्पनेस डाल सकते हो, अराउंड 20 जितनी ही डालना, नहीं तो फिर ज़्यादा शार्पनेस वाली फ़ोटो जो है बेकार लगने वाली है। तो बेवल कर दिया मैंने इसको, शार्पन करना था और ये हो गया शार्पन। और इसके बाद जो आपका कैरेक्टर है इसको आपको ऐसे ड्रैग करना है ट्रांसफॉर्म पे जाके और बड़ा कर देना है। और यहाँ पे ही देखो बहुत ही एचडी में दिख रहा है क्योंकि मैंने इसकी शार्पनेस को जो है बढ़ा दिया था इसलिए ये ऐसा दिख रहा है, अदरवाइज़ और कोई कारण नहीं है। और ये Ajjubhai का थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। और पिक्सल नच वाले टूल पे जाके आप लोग को कुछ ऐसे ऐसे सेट करना है जिससे कि पिक्सल नच वाला टूल ना बहुत अच्छे से वर्क करता है। और ये लेकिन स्लो काम होता है इससे, लेकिन वर्क अच्छे से होता है यार। वर्क अच्छे से होगा तो उसको यूज़ करेंगे। और थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूँ। और इसके बाद अमित भाई को भी सेम साइज़ का कर देना है, हम्म, कुछ इतना, थोड़ा सा और छोटा कर दे। और पिक्सल नेट से इनको थोड़ा सा नीचे ला लेते हैं Ajjubhai की मुंडी के हिसाब से, जो Ajjubhai का फेस है उसके हिसाब से इनको नीचे ला लेंगे। और जो पिक्सल लैब में टेक्स्ट जो लिखे थे उनको यहाँ पे लाएंगे फिर। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से अमित भाई को कुछ ज़्यादा ही बड़ा कर दिया हमने। मैं इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर देता हूँ तब तक। तो गाइस यहाँ पे मैंने अमित भाई को भी एडजस्ट कर दिया। उसके बाद फ़ोटो लेयर फ़ोटो लाइब्रेरी पे जाएंगे और जो हमारा टेक्स्ट था पिक्सल लैब वाले फोल्डर में सेव हुआ होगा उसको यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे। इंपोर्ट करने के बाद आप लोग को सबसे पहले तो इसको वर्सेस को सिलेक्ट करना है, लेयर फ्रॉम सिलेक्शन करके नीचे वाले में से क्लियर। मैं फिर से सिखाता हूँ, इसे टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, फिर जो टेक्स्ट जिस लेयर पे टेक्स्ट है उस पर क्लिक करके लेयर फ्रॉम सिलेक्शन, फिर उसके जस्ट नीचे वाले लेयर पे जाके क्लियर। यहाँ पे हमारे तीन टेक्स्ट के अलग अलग लेयर हो गए। वर्सेस को हम लोग अनहाइड करके वर्सेस को लाएंगे ऊपर और वर्सेस को कुछ कर देंगे बड़ा। और वर्सेस को बड़ा करने के बाद कुछ यहाँ पे ऐसे सेट कर देंगे।
पिक्सल नच की हेल्प से। पिक्सल नच टूल बहुत ही अच्छा वर्क करता है। और इसके बाद यहाँ पे ऐसे सिलेक्ट करूँगा, ट्रांसफॉर्म पे जाऊँगा, इसको ऐसे घुमा दूँगा। और इसके बाद थोड़ा सा सिलेक्शन रह गया यहाँ पे, तो प्लस करके मैंने उसको मोड प्लस करके ले लिया और लेयर फ्रॉम सिलेक्शन और नीचे वाले में से एस को क्लियर कर देंगे। फिर आपको वी पे जाना है और वी में आपको वही वाला कलर भर देना है 180 वाला, और एस पे जाना है और एस पे 360 वाला लाल कलर भर देना है। यहाँ पे डालूँगा 360, तो यहाँ पे मेरे को रेड कलर मिल जाएगा। और इसके बाद ये जो आपका ये था इसको आपको ला लेना है नीचे, बिल्कुल ही यहाँ पे कैरेक्टर्स के भी नीचे ला लो। और जो वर्सेस था इसका आपका करना है डुप्लीकेट लेयर, और डुप्लीकेट लेयर को जो कर देना है आप लोग को white colour, white colour. White colour करने के बाद इसको लेके आना है मेन लेयर के नीचे और ट्रांसफॉर्म करके पिक्सल नच पे जाके ऐसे आपको कर देना है कुछ, जिससे आपको थोड़ा वाइट वाइट दिखेगा यहाँ पे। और एस के साथ भी सेम टू सेम ऐसे करना है, डुप्लीकेट करना है, नीचे वाली लेयर को फिल कर देना सेलेक्ट पिक्सल्स करके वाइट कलर से। और इसके बाद आप लोग को इसको ट्रांसफॉर्म करना है, तो ये ऐसा दिखने वाला है, आपको अलग सा शाइन देगा। इसके बाद आप लोग को मर्ज डाउन करना है और वी को भी उसके नीचे वाले लेयर के साथ मर्ज डाउन करना है। इसके बाद फिर से वी का डुप्लीकेट लेयर जो क्रिएट करना है और उसके नीचे वाले लेयर को सिलेक्ट पिक्सल्स करके वी का जो कलर था वो पहले सिलेक्ट करना है, फिर एच एस बी में जाके ब्राइटनेस को जो है थर्टी कर देना है। थर्टी करने के बाद आप लोग को इसको ट्रांसफॉर्म पे जाना है, पिक्सल नच पे जाके आप लोग को ऐसे जाना है, वी को ऐसे कर देना है। और इसके बाद एस के साथ भी सेम टू सेम ऐसा ही करना है, तो डुप्लीकेट करते हैं इसका। और यहाँ पे आप लोग को फिल करना है नीचे वाली लेयर पे रेड कलर 360, और इसके बाद इसको ट्रांसफॉर्म करना है pixel nudge. Pixel nudge tool इसलिए यूज़ करते हैं ताकि ये टेढ़ा मेढ़ा ना हो जाए। और इतना होने के बाद यहाँ पे हमारा जो टेक्स्ट है वर्सेस का जो दोनों को मर्ज कर देंगे। इसके बाद वर्सेस का सिलेक्ट पिक्सल्स करके एक एम्प्टी लेयर पे जाएंगे और ट्रांसफॉर्म करके यहाँ पे ऐसे कुछ कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे ब्लैक कलर से फिल करेंगे और थोड़ा सा और ट्रांसफॉर्म कर रहा हूँ मैं दस जितना, दस जितना ट्रांसफॉर्म करने के बाद इसको थोड़ा सा नीचे भी ला रहा हूँ और फिर फिल कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो वर्सेस का टेक्स्ट जो है लिखा गया है, इसके बाद इसको मर्ज कर देंगे और इसको छोटा बड़ा करके एडजस्ट कर देंगे। ब्लैक वाले के साथ भी मर्ज कर दिया और यहाँ पे मैंने छोटा बड़ा करके एडजस्ट कर दिया। ऐसे ही आप लोग को Ajjubhai और अमित भाई का नाम भी लिख लेना है। मैं लिख लेता हूँ, नहीं तो वीडियो पूरा सिखाऊंगा ना, वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। मैं अब Ajjubhai और अमित भाई का नाम लिख लेता हूँ फटाफट। सो गाइस, जैसे मैंने वर्सेस के टेक्स्ट को एडिट किया था वैसे मैंने इसको भी एडिट कर दिया। फिर आप लोग को नीचे यहाँ पे जाना है और यहाँ पे जाने के बाद आप लोग को कर देना है सबसे पहले तो इस लेयर को पूरा ब्लैक एंड वाइट कर देते, तो पूरा ब्लैक एंड वाइट नहीं था। यहाँ पे जाना है लाइटनिंग वाले टूल पे और कुछ ऐसे लाइटनिंग दे देनी है जिससे साइड साइड का जो है वो जो है ब्लैक हो जाए और बीच में ऐसे आपको रख देना है जिससे ये अलग ही लुक लगेगा। इसके ऊपर एक एम्प्टी लेयर लेना है। फिर आप लोग को जाना है ग्रेडियंट पे। ग्रेडियंट पे जाने के बाद आप लोग को ऐसे दो डॉट वाला ढूंढ लेना है कोई भी। यहाँ पे आपको मिल जाएगा सिंपली। अगर आपका नया नया Ps cc है तो आपको ये वाला मिल जाएगा, गोल वाला। इस पर आ जाना है और ये डॉट को पकड़ के ऊपर ड्रैग कर दो और इस वाले ब्लैक की ओपेसिटी फुल कर दो और यहाँ से इसको कर दो लीनियर टाइप। लीनियर टाइप करने के बाद इसको आप लोग को ला लेना है दोनों कैरेक्टर के ऊपर। दोनों कैरेक्टर के ऊपर लाने के बाद आपको ग्रेडियंट देना है और कुछ यहाँ पे हम लोग Ajjubhai के पास अभी दे रहे हैं। साइड साइड में से थोड़ा सा ब्लैकिश टाइप दिखाना है, इसलिए ऐसा कर रहा हूँ मैं। इसको जो डॉट है इसको यहाँ पे लाता हूँ थोड़ा सा और ये हमारा यहाँ पे हो चुका है यहाँ पे। और इसके बाद इसी लेयर पे आप लोग को रहना है और ग्रेडियंट देना है दूसरे साइड से, अमित भाई के साइड से। तो इतना देने के बाद यहाँ पे मैंने दे दिया। और इसके बाद फिर से एक एम्प्टी लेयर लेंगे और एम्प्टी लेयर को दोनों कैरेक्टर के पीछे लाएंगे और इसके भी पीछे लाएंगे और फिर से ग्रेडियंट पे जाएंगे और इस बार जो यहाँ पे कलर ले लेंगे हम लोग रेड और दूसरे वाले को भी सिंपली रेड कर लेंगे। जैसी मेरी सेटिंग से आपको वैसे करनी है। और ऑपोसिटी एक की पूरी लो कर देंगे। इसको कर देंगे reverse spot radial type. Radial type करने के बाद आपको कुछ ऐसे करना है और ये अमित भाई के पीछे ऐसे लगा के और फिर आपको फिर से जाना है ग्रेडियंट पे और इस बार जो ग्रेडियंट का कलर है उसको कर देना है हल्का नीला और इसको ला देना Ajjubhai के साथ यहाँ पे Ajjubhai के पीछे। इसके बाद इसको कर देना है लीनियर डॉच। लीनियर डॉच करने के बाद आपको कुछ ऐसा दिख जाएगा। और इसके बाद हम लोग इसको यहाँ पे थोड़ा थोड़ा कैरेक्टर के ऊपर भी हमको लाना है, इसलिए हम लोग एक एम्प्टी लेयर लेंगे और कैरेक्टर के ऊपर एम्प्टी लेयर को लेके जाएंगे और एम्प्टी लेयर पे ब्रश टूल लेंगे और ये ब्लू कलर लेंगे। फिर Ajjubhai पे थोड़ा सा ऐसे ऐसे कर देना यहाँ पे और रेड कलर लेके अमित भाई पे थोड़ा थोड़ा ऐसे ऐसे साइड साइड में कर देना। फिर अभी तो यहाँ पे थोड़ा सा अजीब लग रहा है तो इसको गॉसियन ब्लर देंगे दो बार और लीनियर डच। यहाँ पे देखो कितना खतरनाक लग रहा है। अभी थोड़ा सा ही काम रह गया, सबसे ऊपर आ जाना है। टेक्स्ट के ऊपर एक एम्प्टी लेयर लेना है, ग्रेडियंट देना है आप लोग को सिंपली ब्लैक कलर का, दोनों को ब्लैक कर देना है। फिर रिवर्स स्पॉट रेडियल टाइप, फिर यहाँ पे ये जो डॉट है इसको यहाँ पे पास में लाना है और कुछ ऐसे करना है, थोड़ा सा ऐसे ला लेता हूँ।
और इसके बाद आप लोग को जाना है फ़ोटो लेयर फ़ोटो लाइब्रेरी पे, और डिस्क्रिप्शन में आपको एक ब्रश मिलेगा, उसको ला लेना है यहाँ पे। सो गाइस ये मैंने ब्रश ला लिया और ये डायरेक्ट आपका फिट हो जाएगा। ये ब्रश नहीं बॉर्डर टाइप है। और इसको हम लोग ऐसे करेंगे बड़ा, और इतना बड़ा करने के बाद इसको कर देंगे हम लोग, कुछ नहीं करेंगे, इसको हम लोग ऑपेसिटी डाउन करना है। और इसको ग्रेडियंट वाली लेयर के नीचे इसकी ऑपेसिटी रखनी है सत्तर, सत्तर नहीं तो साठ। और ये ज़्यादा ही बड़ा लग रहा है, थोड़ा सा और बड़ा कर देंगे और ये हो गया। और इतना ही था हमारे आज के tutorial में। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को ऑल पे ज़रूर से सेट करना। और यहाँ पे इसको सेव करना तो मैं बताना ही भूल गया। और Instagram पे फॉलो ज़रूर से करना, नीचे शेयर पे क्लिक करना, सेव टू गैलरी जेपीजी में ओके कर देना, सेव हो जाएगा। Instagram पे फॉलो कर लेना। दूसरा चैनल गेमिंग चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिस पे ये वाला मॉन्टाज आ गया, जैसे ये थंबनेल दिख रहा है ये वाला मॉन्टाज आ गया। तो दूसरे चैनल पे जाके ये वाला मॉन्टाज जरूर, और ये वाले मॉन्टाज को देखना और जाके उस चैनल को भी सब्सक्राइब करना और लाइक कर देना। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।